सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल v4value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं wardwizard innovation and mobility limited के बारे में। जानेंगे हम कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, कंपनी किस प्रकार के बिजनेस में इन्वॉल्व है, कंपनी के लास्ट परफॉर्मेंस किस प्रकार के हैं और आने वाले टाइम पे हम किस प्रकार के टारगेट्स इस कंपनी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आज आपको जानने को मिलेंगी इस वीडियो में, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देन सबसे पहले हम बात करते हैं कंपनी बेसिकली करती क्या है। तो company basically two wheeler vehicle की मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। अब इनमें कौन कौन से व्हीकल्स हैं तो आप जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये कंपनी के कुछ टॉप व्हीकल्स है जिसको कंपनी अभी के टाइम पे मैन्युफैक्चर करती है। इसके अलावा कंपनी ईवी सेक्टर में काफ़ी जल्दी अपने आप को एक्सपेंड करने के बारे में सोच रही है। आप जैसे कि देख पा रहे हैं new EV offering in the various price point, मतलब अलग अलग प्राइस रेंज पे कंपनी ईवी व्हीकल्स को लॉन्च करने के प्लान कर रही है। इसके अलावा launching three new robust EV models which are high speed and increasing target population across the India. मतलब ये तीन नई और ईवी व्हीकल्स को लॉन्च करने वाले हैं जिससे कि ये ऑल ओवर द इंडिया एक मैसिव पॉपुलेशन को टारगेट करने वाले हैं। इसके अलावा 2025 तक ये एक स्टेबल मार्केट शेयर को भी कैप्चर करने की कोशिश करेंगे। मतलब इनके पास जो विजन है वो काफ़ी क्लियर है और उस विजन पे ये काफ़ी अच्छी तरीके से फोकसली काम कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं वॉल्यूम्स में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, कंपनी का ईबीटा मार्जिन बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, रेवेन्यू फ्रॉम द ऑपरेशंस भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें पीबीटी और पीएटी यानी profit before tax and profit after tax भी बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि कंपनी काफ़ी सिग्निफिकेंटली अपने आप को ग्रो कर रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है इन द लॉन्ग रन। बात करते हैं हम कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में, तो जहां 2019 में 14 लाख 18 लाख का ये रेवेन्यू अर्न कर रहे थे, 2021 में 39 करोड़ का रेवेन्यू अर्न करा और अभी के टाइम पर लगभग 185 करोड़ का रेवेन्यू अर्न कर रही है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। बात करते हैं नेट इनकम की, तो जो पहले माइनस में चल रहा था वो अब काफ़ी अच्छी प्लस में आता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अगर कंपैरिजन करें इंडस्ट्री से तो revenue, net income, market share तीनों में ही इसने इंडस्ट्री को बीट किया है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि कंपनी एक काफ़ी अच्छी ग्रोइंग फेज में है। बट अगर आप बात करें कैश फ्लो की, तो यहाँ पे कंपनी का कैश फ्लो माइनस में जाता हुआ देखने को मिल रहा है और ऐसा तब देखने को मिलता है जब कंपनी अपने आप को एक्सपेंड कर रही होती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के होल्डिंग्स के ऊपर, तो लगभग सेवेंटी परसेंट की होल्डिंग यहाँ पे प्रमोटर्स की देखने को मिल रही है, फॉरेन इन्वेस्टर्स की लगभग जीरो पॉइंट सिक्सटीन परसेंट की देखने को मिल रही है। इसके अलावा रेस्ट आपको देखने को मिले होंगे रिटेलर्स लगभग twenty nine point seven five percent. तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि होल्डिंग्स भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल रहे हैं, प्रमोटर्स ने काफ़ी अच्छी होल्डिंग रख रखी है अभी के टाइम पे। बात करते हैं कंपनी के कुछ की फैक्टर्स के ऊपर, बात करते हैं कंपनी के कुछ की इंपॉर्टेंट रेशियोज के ऊपर, तो लगभग तेरह सौ करोड़ का मार्केट शेयर है कंपनी का, पी रेशियो लगभग वन सिक्सटी टू का है, पीबी रेशियो ट्वेंटी टू का है, कंपनी का डिविडेंड यील्ड है पॉइंट जीरो वन परसेंट, कंपनी के ऊपर कोई डेप्ट नहीं है, मतलब डेप्ट फ्री कंपनी है। इसके इक्वल में कैश की बात करें तो लगभग टू करोड़ का कंपनी के ऊपर कैश इक्विवेलेंट है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के आर ओ ई की, तो वो लगभग इलेवन का है और आर ओ सी लगभग ट्वेल्व का। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि कंपनी के रेशियोज ठीक है, डेप्ट फ्री है कंपनी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है as a small cap company. बात करते हैं कंपनी के चार्ट ओवरव्यू के बारे में, तो लास्ट वन वीक में आप जैसे कि देख पा रहे हैं तीन परसेंट का डाउन ट्रेंड।
लास्ट वन मंथ में लगभग फोर्टीन परसेंट, लास्ट वन ईयर की बात करें तो लगभग थर्टी फाइव परसेंट, और अगर आप फाइव ईयर्स की बात करें तो लगभग पाँच गुना का रिटर्न कंपनी ने दिया है। अपने ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट कंपनी फोर्टी फोर परसेंट के डिस्काउंट पर अभी के टाइम पे ट्रेड कर रही है, which could be a great option. आप अभी के टाइम पे इसे बाय कर सकते हैं। अगर ये थोड़ा सा और कंसोलिडेट होता है तो आप इसे बाय कर सकते हैं समवेयर अराउंड टू थर्टी टू फोर्टी के बीच में। टारगेट जो मैं इसे देना चाहूँगा वो रहेगा मेरा नाइन्टी का टारगेट वन एंड वन हंड्रेड ट्वेंटी का टारगेट टू। मुझे आप लिखकर बताइएगा कि क्या आपको लगता है ये कंपनी आने वाले टाइम पे ग्रो करेगी, और अगर आप इसमें इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हो तो एक बार अपनी तरफ से कंपनी के फंडामेंटल ज़रूर चेक करिएगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थोड़ा सा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरी टॉप सिक्स शेयर वाली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, जिसमें आप अभी के टाइम पे बिल्कुल फ्रेशली इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सो जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।